Hello everyone, welcome to AMIT SIR CLASSES। Chemical kinetics का सेकंड पार्ट स्टार्ट करते हैं। जो पहला पार्ट हमने किया था उसमें जीरो ऑर्डर रिएक्शन का डेरिवेशन किया था और उसके INTEGRATED RATE LAW के बाद में हमने टी हाफ का फॉर्मूला भी ड्राइव किया था। उसको आगे प्रोसीड करते हैं, ठीक है ना, आगे प्रोसीड करते हैं। तो एक बार थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। हमने सेटअप लिया था ए टू पी और रेट कांस्टेंट के जीरो था A zero A minus X, X ये टाइम जीरो पर और ये टाइम टी पर, और इसका INTEGRATED RATE LAW क्या गया था, वो आया था K zero T equal to X, ठीक है, ये हमारा रेट लॉ आ गया था K zero T equal to X। अब नए टाइप से डिस्कशन स्टार्ट है तो इसको वन मान लेते हैं और एक हमने निकाला था half life time. T half का फॉर्मूला क्या आ गया था, टी हाफ हमने सिंप्लीफाई किया था, ये रिजल्ट आया था ए अपॉन टू के नॉट, सही है। ये हमने लास्ट की वीडियो में यहाँ तक किया था। मान लो इक्वेशन नंबर टू है। अब जीरो ऑर्डर से एक्चुअली हम एक और टाइम निकालते हैं, QUARTER LIFE TIME। आप पूरा वर्ड लिख लेंगे QUARTER LIFE TIME। तो सिमिलरली जैसे हाफ लाइफ को डिफाइन किया था, हाफ लाइफ वो टाइम होता है जितने टाइम के बाद कोई कंसंट्रेशन अपने इनिशियल का हाफ रह जाता है। तो QUARTER LIFE TIME क्या होगा, जितने टाइम के बाद कोई कंसंट्रेशन अपने इनिशियल वैल्यू का वन बाई फोर्थ रह जाता है। तो जैसे हाफ लाइफ को आपने सॉल्व किया था तो ऐसे हम इसमें लिखेंगे, ऐसे ही इसमें हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे, हाँ ऐसे हम इसमें लिखेंगे फॉर QUARTER LIFE TIME हम टी को किससे रिप्लेस कर देंगे, टी क्यू एल टी से, और जो लेफ्ट क्वांटिटी होगी हमारी बची क्वांटिटी जिसको हम ए माइनस एक्स लिखते हैं वो ए बाई फोर बचेगा इस बार, ठीक है। तो A minus X A by four है तो एक्स का मान कितना आ जाएगा यहाँ से थ्री ए बाई फोर आ जाएगा, और इसको हम कहाँ पुट कर देंगे, एक्स का मान थ्री ए बाई फोर, ये इक्वेशन नंबर वन में रख देंगे। तो वन से K zero T Q L T equal to कितना, एक्स के प्लेस पर थ्री ए बाई फोर। तो यहाँ से देखो टी क्वार्टर हो जाएगा, इसको ऐसे ब्रेक करके लेंगे three by two A upon two. अब भी देखो कि नीचे कितना है फोर और के नॉट। ऐसा करने से बेनिफिट ये हुआ, आप देखो रिजल्ट नंबर टू से आप इसके प्लेस पे क्या लिख देंगे टी हाफ। तो साथ के साथ ये भी हमने प्रूव कर दिया किसी जीरो ऑर्डर रिएक्शन का QUARTER LIFE TIME उसके टी हाफ का थ्री बाई टू टाइम्स होता है, ठीक है। या इसी को हम ऐसे भी लिखते हैं, QUARTER LIFE TIME में 75 completion टाइम, 75% रिएक्शन कंप्लीट होने का टाइम उसके 50% कंप्लीट होने के टाइम का कितना होगा, थ्री बाई टू टाइम्स होगा, ठीक है।
करेंगे आप जल्दी से नोट। Quarter life time का ये कॉन्सेप्ट है कि जितने टाइम में कोई कंसंट्रेशन अपने इनिशियल वैल्यू का वन बाई फोर्थ रह जाता है उसको हम बोलते हैं Quarter life time. तो three by two times of T half आ जाएगा, ठीक है। और देखो जैसे Quarter life time होता है ना, ऐसे ही होता है completion टाइम। ये आपने नोट कर लिया होगा, इसको हटाता हूँ, completion टाइम। और देखो नाम से मीनिंग क्लियर है, completion time is the time in which a reaction is hundred percent completed. जितने टाइम में कोई रिएक्शन हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगी वो उसका टी कंप्लीशन या टी हंड्रेड होगा। तो टी को किससे रिप्लेस करेंगे, टी हंड्रेड से। और बची क्वांटिटी जो होगी, जब रिएक्शन कंप्लीट हो गया तो बचा क्या, जीरो। तो इस बार एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए। किसमें पुट कर देंगे, integrated rate law के अंदर। तो K zero T will be equal to A और टी हंड्रेड है या टी कंप्लीशन एक ही बात है। तो T completion equal to A by K naught, जिसको आप टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड करके ऐसे भी लिख सकते हैं। और एक किसका रिजल्ट है, फिर से इक्वेशन नंबर टू या रिजल्ट नंबर टू, ये टी हाफ है। तो हमने कंफर्म कर दिया किसी रिएक्शन का completion टाइम उसके half life time का डबल होता है। कोई जीरो ऑर्डर रिएक्शन जितने टाइम में फिफ्टी परसेंट कंप्लीट होगी उसके एग्जैक्टली डबल टाइम में वो हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाती है। तो ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन का completion टाइम भी कंप्लीट है, ठीक है। तो एज ए रिजल्ट समरी ये सब फॉर्मुलेज हैं हमारे पास यहाँ पर। अ, quarter life time T Q L T three by two times of T half आ गया था, वो देखा था आपने। और completion टाइमिंग टी कंप्लीशन ये डबल ऑफ टी हाफ आ गया, ठीक है। तो जीरो ऑर्डर के इतने रिजल्ट कंप्लीट है। ओके, आगे फिर एक जीरो ऑर्डर में इंटरसेप्ट फॉर्मूला भी होता है, इंटरसेप्ट फॉर्मूला फॉर रिएक्टेंट, ठीक है। तो इसके लिए बस आप ऐसे ध्यान रखेंगे, आप सेटअप में चेंज कर देंगे, ये सी जीरो जीरो और सी टी और यहाँ C zero minus C T हो जाएगा। यहाँ पर जो क्वांटिटी आती है वो दिस माइनस दिस क्वांटिटी करके आती है, टाइम जीरो पर और टाइम टी पर। डिफरेंशियल rate law आप अप्लाई करते हैं ना, rate law expression, तो उसमें क्या लिखते हैं आप, rate of any reaction that means minus D A by D T is proportional to concentration of reactant power order which is here zero. तो minus D A by D T equal to constant K zero minus D A equal to K zero D T, apply integration टाइम जीरो से टी, ये टाइम है, और यहाँ पर लिमिट आएगी किसकी, यहाँ पर लिमिट आएगा ए का, और ए की लिमिट क्या, सी जीरो से सी टी। अप्लाई कर देंगे इंटीग्रेशन, पहले तो इंटीग्रेशन ए आया और लिमिट एप्लीकेशन सी जीरो से सी टी, ठीक है, इक्वल्स के जीरो, यहाँ पर ये टी है, ये एक्चुअली टी लिखा हुआ है, ठीक है, डी टी। तो ये इंटीग्रेशन टी देगा और लिमिट इसकी जीरो से टी आ जाएगा। अब limit application left hand side में upper limit minus lower limit equal to K zero, upper limit minus lower limit, so minus C T plus C naught equal to K zero T. तो यहाँ से हो जाएगा C T equal to C zero minus K T. और देखो लॉजिक है, ये आपको पहले से बताया, हम पहले से जानते हैं क्या टाइम के साथ रिएक्टेंट क्या होता है, डिक्रीज करता है, तो C T concentration of reactant will decrease as the time increases. और सेम फॉर्मूला ये तो रिएक्टेंट के लिए हो गया, this formula is for reactant. और यदि आप प्रोडक्ट के लिए लिखेंगे, टाइम के साथ प्रोडक्ट क्या होता है, इंक्रीज करता है, तो वहां पर C zero plus K zero T आ जाएगा। इसको डायरेक्ट लिख दिया सी जीरो प्लस के टी, ठीक है, वो ड्राइव कर लेंगे आप सेम। तो जहां आप रिजल्ट समरी कर लेते हैं वहां पे दो फॉर्मूले भी आप डाल देंगे कि जीरो ऑर्डर रिएक्शन में दो रिजल्ट ये भी होते हैं, जीरो ऑर्डर का होल समरी आ जाएगा, पहला INTEGRATED RATE LAW, फिर half life, quarter life, completion time, और लास्ट में ये दो result C T equal to C zero minus K zero T for reactant and C T equal to C zero plus K T for product. P for product, P for positive sign आएगा, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन टाइम के साथ डिक्रीज करती है तो माइनस साइन आएगा, ठीक है। करिए जल्दी से कॉपी। अब पहले हम एक साथ बार ना सभी ऑर्डर्स के रेट लॉ ड्राइव कर लेंगे, ग्राफ वाला पार्ट हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। अभी जीरो ऑर्डर के ग्राफ को प्लॉट नहीं कर रहे हैं, तो अप्लाई करते हैं अब ग्राफ वाला पार्ट बाद में। अब स्टार्ट करते हैं kinetics of zero order reactions, ठीक है। तो अब डाल देंगे kinetics of, sorry, first order reaction. Zero order complete कर लिया हमने, अब स्टार्ट करेंगे आप kinetics of first order reactions. First order reactions देखो पहली वीडियो में बता दिया था, एक बार फिर से आप लिख सकते हैं the reactions in which the concentration, या क्या द रिएक्शंस इन विच, देखो ऐसा होता है ना जनरल क्या था, rate is proportional to concentration power 1, यहाँ पर ऑर्डर 1 है, तो या तो ऐसे बोलो the reactions in which the rate of reaction changes linearly with the concentration of reactant are called first order reactions. And फिर सेटअप कंसीडर करते हैं, let us consider a first order reaction, तो सेटअप ये ए टू पी, बस वहां के जीरो था तो यहाँ पर के वन, इनिशियल कंसंट्रेशन ए और ये जीरो।
टाइम जीरो पर सेटअप देखो सेम मान लिया है। आफ्टर टाइम टी ये एक्स बन गया तो बचेगा कितना, ए माइनस एक्स। फिर रेट लॉ एक्सप्रेशन लिखते हैं फिर से, the rate of any reaction is proportional to concentration power order which is here 1. R is nothing but dx by dt होता है, रेट कांस्टेंट k1, और A का कंसंट्रेशन टाइम t पर कितना है, a minus x, और इसको बोल देंगे हम क्या, differential rate law. This is called differential rate law. फिर क्या करते हैं हम, वेरिएबल सेपरेशन और इंटीग्रेट करना होता है, तो x का टर्म dx के अपॉन में और बाकी सब एक तरफ, ठीक है। और उसके बाद हम इंटीग्रेशन करते हैं, तो k1 integration dt और equal to integration 1 upon a minus x dx। Limit देख लो, टाइम कहां से कहां वेरी कर रहा है, टाइम का लिमिट 0 से टी है और x का लिमिट 0 टू x। Apply integration k1, ये इंटीग्रेशन t होगा, ठीक है। वो मैंने एक अलग वीडियो में बना के डाल दिया था, आप सर्च कर लेना यूट्यूब चैनल पर, सब डाला हुआ है वो। इसका इंटीग्रेशन इसी क्वांटिटी का लॉगरिथम होता है, डायरेक्ट फॉर्मूला है। और limit application 0 to x, upper limit minus lower limit, upper limit x को x रखा माइनस लोअर लिमिट x को 0 अप्लाई किया, तो लेफ्ट हैंड साइड बन गया k1t, ln property से इसको लिख देंगे ln this quantity upon this quantity, finally a upon a minus x. So this is the final integrated rate law for a first order reaction, ठीक है, यहाँ तक कंप्लीट है। तो एक रिजल्ट हमने ड्राइव कर लिया integrated rate law for first order reaction, और ये रिजल्ट कितना आ गया, k1t equal to ln a upon a minus x, equation number 1 है, ठीक है। फिर उसके बाद जैसे जीरो ऑर्डर में गया था हाफ लाइफ टाइम, तो टी को टी हाफ से लिखते हैं, और हाफ लाइफ के लिए जो बची क्वांटिटी जिसको ए माइनस एक्स लिखते हैं वो ए बाई टू हो जाता है। इस इक्वेशन नंबर 1 में अप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो k1 T half equal to L N A को ए लिखा और ए माइनस एक्स कितना, ए बाई टू, ए से ए कट जाएगा, लॉन टू बन जाएगा, लॉन टू कितना होता है 0.693, ठीक है। तो फाइनली हमारे पास ये क्या फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का टी हाफ भी आ गया। सो टी हाफ हो जाएगा 0.693 अपॉन के वन, ठीक है। और ऐसे कंप्लीशन टाइम, सॉरी पहले quarter life time, quarter life time के लिए हम टी को टी क्यू एल टी लिखते हैं और जो बची क्वांटिटी होती है वो ए बाई फोर, इनिशियल का वन बाई फोर होता है। तो बस देख लेंगे यहाँ पे वन बाई फोर आएगा यहाँ पे और ये बाई फोर आएगा, तो रिजल्ट 1 से लिखेंगे आप, K one T Q L T equals L N A upon A by four. इसको ऊपर ले जाएंगे तो एल एन फोर बनेगा, जिसको टू पावर टू लिख देंगे, टू एल एन टू हो जाएगा। और यहाँ से टी क्यू एल टी हो जाएगा two ln two by K one, और ये लॉन टू बाई के वन क्या नथिंग बट टी हाफ है। तो यहाँ से कंफर्म हो गया फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का जो टी क्वार्टर होता है वो उसके टी हाफ का डबल होता है। जीरो ऑर्डर में कितना था, थ्री बाई टू टाइम्स था ये वाला फैक्टर, फर्स्ट ऑर्डर में ये टू आ गया, सही। और एक निकालते हैं हम कितना, एक निकालते हैं हम कंप्लीशन टाइम, जैसे जीरो ऑर्डर में कहते हैं। तो कंप्लीशन टाइम के लिए हम टी को किससे लिखते हैं, टी कंप्लीशन से, और जब रिएक्शन कंप्लीट होगा तो जो बची क्वांटिटी है वो जीरो हो जाएगी। INTEGRATED RATE LAW से ही करेंगे तो के वन टी कंप्लीशन और equal to L N A को ए लिखा बाई जीरो, और समथिंग बाई जीरो मीन्स अनडिफाइंड, उसका लॉगरिथम भी undefined. Means first order reaction का completion time can not be defined, means it is undefined और infinite. That is a first order reaction is never completed. कोई भी फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन कभी कंप्लीट नहीं होगा, ठीक है ना, केवल जीरो ऑर्डर की रिएक्शन है जो कंप्लीट होता है टाइम के साथ। तो ये फर्स्ट ऑर्डर का हमारा पूरे रिजल्ट्स कंप्लीट है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं सेकंड ऑर्डर। आप डाल देंगे kinetics of second order reactions, kinetics of second order reactions, ठीक है। तो फिर से the second order reactions are those reactions in which the rate of reactions varies quadratically with the concentration change, या the reactions in which on doubling the concentration of reactant the rate of reaction becomes 4 times are called second order reactions. पहली वीडियो में डेफिनेशन वगैरह सब आ गया था। And let us consider one such reaction, A plus A2 product, correct? Rate constant this time K2. Initially when time is 0, A mole of reactant is present, product is 0. After time t, X mole of product has been formed, so left quantity of each reactant will be A minus X. उसके बाद rate law expression, the rate of any reaction is proportional to concentration power order, which is here 2. R को क्या लिखते हैं, dx by dt और equal to rate constant is K2, A means time t पर A का concentration, A minus X का whole square. This is called differential rate law. इसको बोलते हैं differential rate law. Variable separation वाला स्टेप, x का टर्म dx के साथ इक्वल टू t को एक तरफ कर दिया, देन अप्लाई इंटीग्रेशन। डायरेक्शन करने का ना देखो तरीका सब में सेम बनना है। तो K2 और integration d t equal to integration one upon a minus x का होल स्क्वायर और डी एक्स, ठीक है। और टाइम की लिमिट जीरो से टी और एक्स का लिमिट जीरो टू एक्स, ये बार बार सेम चल रहा है। अब देखो राइट हैंड साइड में इंटीग्रेशन में एक जनरल फॉर्मूला आप लिख लेंगे कि कहीं भी ऐसा लिखा हुआ है integration one upon a minus x power n, तो आंसर होता है one upon n minus one और one upon a minus x power n minus one. हाँ, ये ध्यान रखेंगे फॉर्मूला एन इक्वल टू वन पर वैलिड नहीं होगा। रीजन, जब ये वन होता है तब तो लॉगरिथम वाला आंसर था ना, इंटीग्रेशन में लॉग आता है। या ऐसे देखो वन माइनस वन जीरो में समथिंग बाई जीरो में अनडिफाइंड हो जाएगा, उसको डिफाइन नहीं कर पाएंगे आप। तो आप ऐसे याद रखेंगे जो भी पावर लिया हुआ है इससे एक कम कर देंगे और सेम यहाँ पर आएगा। अब यहाँ पे टू है, एन के प्लेस पे टू, तो टू माइनस वन वन आ जाएगा और यही सेम यहाँ पर आ जाएगा। तो राइट हैंड साइड का इंटीग्रेशन केवल one upon a minus x हो जाएगा, जिसकी लिमिट जीरो से एक्स है। यहाँ पर के टू टी लिमिट जीरो से टी, लिमिट अप्लाई कर देंगे, upper limit minus lower limit, upper limit minus lower limit, बस यही फाइनल RATE LAW है, ठीक है। सो सेकंड ऑर्डर का RATE LAW expression क्या है, K two T equal to one upon a minus x minus one upon a होता है, integrated rate law, equation number two, I R L. Finally यहाँ समराइज कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देंगे आप, ये integrated RATE LAW आ गया K two T equal to one upon a minus x minus one by a, ठीक है। This is the integrated rate law for a second order reaction when both reactants are same. Equation number two है। फिर जैसे आपने जीरो ऑर्डर में किया था, क्या निकालते हैं फिर इसके बाद हम निकालते हैं half life time. तो बार बार तो रट गया होगा, टी को किससे रिप्लेस करते हैं, टी हाफ से, और जो बची क्वांटिटी होती है half life के टाइम के बाद वो इनिशियल का हाफ होता है। कहाँ रख देंगे, इक्वेशन नंबर टू में। तो रिजल्ट क्या हो जाएगा, K two T half equal to one upon a by two minus one by a. तो two by a minus one by a, that means one by a आ जाएगा यहाँ पर, <clears throat> ठीक है, वन बाई ए आ जाएगा। तो फाइनली सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन का टी हाफ हो जाएगा one by a K two. This is the expression for the half life of a second order reaction involving both reactants to be the same. Same quarter life time, देखो अब तो कैलकुलेशन आप खुद कर सकते हो, टी को रिप्लेस कर देंगे टी क्यू एल टी से, और बची क्वांटिटी कितनी हो जाएगी इनिशियल का हाफ, वन बाई फोर्थ हो जाएगा। RATE LAW में अप्लाई करेंगे तो K two T quarter equal to one upon a by four minus one by a, तो ये four by A minus one by A that means three by A, तो यहाँ से टी क्वार्टर हो जाएगा three into one upon A K two, and one upon A K two is nothing but it is the T half of second order reaction, ये ना। तो यहाँ से प्रूफ हो गया सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन का 75% completion टाइम ट्रिपल होता है टी फिफ्टी से, ठीक है। जो जीरो ऑर्डर में कितना था रिकॉल करो, थ्री बाई टू था यहाँ फैक्टर, फर्स्ट ऑर्डर में कितना था टू था, और सेकंड ऑर्डर में कितना आ गया थ्री आ गया, ठीक है। तो ये इसका कंप्लीट है। आप completion टाइम निकालेंगे इसका तो इनफाइनाइट ही आ जाएगा, बिकॉज यहाँ पे जो बची क्वांटिटी जीरो हो जाएगी, something by zero undefined, infinite, infinite minus something infinite ही आएगा। तो केवल जीरो ऑर्डर रिएक्शन का completion टाइम होता है, बाकी सबका इनफाइनाइट होता है, ठीक है। ओके, अगला स्टार्ट करते हैं <clears throat> kinetics of third order reactions, kinetics of third order reactions, ठीक है। तो फिर से the reactions in which the rate of reaction changes cubically with the concentration of reactant are called third order reactions, ठीक है ना, बोलने के साथ लिख लेंगे आप। The reactions in which the rate of reaction changes cubically with the concentration change of reactant are called third order reactions. And let us consider a one such third order reaction in which all the reactants are same with the formation of product, rate constant this time K3. Setup same, time 0 पर सबको स्मॉल a मान लेंगे, प्रोडक्ट 0 होगा। After time t in case product x मिला तो सभी रिएक्टेंट का x माइनस भी हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर ये x है। करो आगे आप स्टार्ट। फिर rate law expression, the rate of any reaction is proportional to concentration of reactant power order which is here 3. R is nothing but dx by dt equal to K3 और A means time t पर A का concentration A minus x, तो A minus x की पावर 3 हो जाएगा। This is the integrated rate law. जैसा सभी ऑर्डर में कर रहे हैं, देखो एक जैसे पैटर्न चल रहा है। वेरिएबल सेपरेशन वाला step dx upon A minus x power 3 equals to K3 dt, ठीक है। और फिर अप्लाई करेंगे इंटीग्रेशन, हमें निकालना होता है INTEGRATED RATE LAW। तो के टी वाले पार्ट को जनरली हम पहले लिख देते हैं, K three integration D T, time की लिमिट 0 से टी और equal to 1 upon A minus x की पावर 3 और डी एक्स, और एक्स की लिमिट 0 टू एक्स। अप्लाई कर देंगे इंटीग्रेशन, ये तो रट गया होगा आपको, ये इंटीग्रेशन बार बार टी आता है और ये भी इसका फॉर्मूला लिखा था 1 बाई टू और एक पावर कम कर देंगे। अभी जनरल फॉर्मूला आपको लिखा दिया था। हाँ, लिमिट एप्लीकेशन बाकी है 0 टू एक्स।
अप्लाई कर देंगे K three upper limit minus lower limit one by two one upon A minus X का whole square minus one by A का whole square. So finally this is the integrated rate law for a third order reaction when all the reactants are same. ठीक है, ये फाइनल integrated rate law आ जाएगा for a third order reaction. ठीक है, ओके, यहाँ समरी कर लेंगे आप। ये सब ए माइनस एक्स है, जैसा सेटअप था ये, इस सेटअप के लिए फाइनल RATE LAW इतना आ जाता है K three T equal to one upon two one upon A minus X whole square minus one by A square. Correct है, इक्वेशन नंबर टू डाल देंगे इसको। बार बार जैसे हम कर रहे हैं, HALF LIFE TIME निकालेंगे सबसे पहले, उसके लिए टी को टी हाफ लिख देते हैं, इस टाइप आपको रट चुका होगा, और HALF LIFE के बाद बची क्वांटिटी इनिशियल का हाफ हो जाता है। इक्वेशन नंबर टू में पुट करेंगे आप, तो K three T half will be one by two one by A square by four और minus one by A square. ठीक है, इक्वल टू टी हाफ हमें निकालना होता है, तो वन बाई टू के थ्री आ रहा है ये, और four by A square minus one by A square, ये फोर ऊपर आ गया तो कितना बचा वन बाई टू के थ्री और into three by A square. That means finally जो टी हाफ होगा वो सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन का three upon two A square K three हो जाता है। ये थर्ड ऑर्डर रिएक्शन का टी हाफ है। इसके बाद जैसे टी क्वार्टर निकालने हैं सभी में, ठीक है, QUARTER LIFE TIME के लिए टी को किससे रिप्लेस करते हैं हम, टी क्यू एल टी से। और QUARTER LIFE TIME वो टाइम होता है जिसके बाद रिएक्टेंट की बची क्वांटिटी इनिशियल की वन बाई फोर में ए बाई फोर होती है। सब रिजल्ट कहाँ से आते हैं, इक्वेशन नंबर टू से आते हैं। तो K three T Q L T equals one by two, इस बार one by A square by sixteen हो जाएगा, ए बाई फोर का स्क्वायर। इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, one by two sixteen by A square minus one by A square, that means fifteen by A square आ जाएगा। ठीक है ना, फिफ्टीन बाई ए स्क्वायर। और इसको आप टी हाफ से कोरिलेट कर देंगे तो टी क्वार्टर आ गया fifteen upon two A square K three, जिसको आप लिख देंगे five into three by two A square K three.
ठीक है, three by two A square K three. और ये three by two A square के, three by two A square K three क्या है? This is nothing but T half. So quarter life time of a third order reaction is five times of its T half. अब रिकॉल करो, जीरो ऑर्डर में फैक्टर कितना था? Three by two. First order में कितना आया था? डबल। सेकंड ऑर्डर में ट्रिपल और थर्ड ऑर्डर में फाइव टाइम्स आ गया। तो हमने kinetics of third order reaction भी कंप्लीट कर लिया। तो मोस्टली ये सब आते हैं zero order, first order, second order और थर्ड ऑर्डर। अब इन सब के हम ग्राफ प्लॉट करेंगे, ठीक है ना। इन सब के ग्राफ प्लॉट करते हैं। ग्राफ वाला सेक्शन, तो देखो ग्राफ वाले सेक्शन के लिए ना मैंने अलग से एक वीडियो बना दिया कि जो भी ग्राफ बनेंगे काइनेटिक्स में, straight line, parabola, hyperbola, exponential, वो सब मैंने अलग से वीडियो डाली हुई है, उसको आप देख लेना, तभी ग्राफ समझ में आएँगे, ठीक है। अब जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ग्राफ है वो हम प्लॉट करके चलेंगे। तो पहले जीरो ऑर्डर के लिए स्टार्ट करते हैं और उससे पहले जीरो ऑर्डर के हम रिजल्ट लिख लेते हैं। तो जीरो ऑर्डर में पहला रिजल्ट क्या था? R equal to D x by D T equal to K zero, rate constant होता है जीरो ऑर्डर का। फिर इसमें ये जीरो ऑर्डर के क्वेश्चन करेंगे पहले हम। दूसरा इंटीग्रेटेड RATE LAW क्या था? K zero T equal to X था। तीसरा टी हाफ का फॉर्मूला क्या था? बोलो, A upon two K naught था, ठीक है। और एक रिजल्ट ये था C T of reactant equal to C zero of reactant minus K zero T. और यही फॉर्मूला प्रोडक्ट के लिए हम लिखते हैं C T of product equal to C zero of product और प्लस के जीरो टी था, ठीक है। ये सब फॉर्मूले थे, ठीक है। जल्दी से कॉपी करो आप। अब जो ग्राफ इससे पूछे हुए हैं वो मैं आपको कराता हूँ। जीरो ऑर्डर रिएक्शन की हम ग्राफ प्लॉट करेंगे, <clears throat> ठीक है। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट ग्राफ जो जीरो ऑर्डर से बार बार आता है वो सी टी वर्सेस टी होता है, C T versus T for reactant, ठीक है। जो ग्राफ पूछे हुए हैं वो मैं आपको करा रहा हूँ, बाकी मैथमेटिकली बहुत सारे ग्राफ बन सकते हैं। तो सी टी वर्सेस टी, तो देखो जो ग्राफ प्लॉट करना होता है उसके आप इक्वेशन देख लेंगे। तो यहाँ पर ये आ रहा है C T equal to reactant के लिए माइनस के टी वाला पार्ट पहले लिख दिया है और प्लस सी नॉट। आप ध्यान रखो कांस्टेंट को बाद में लिखते हैं। रीजन हमें किससे कंपेयर करना टारगेट होता है, y equal to M x plus C से। तो देखो जिसको प्लॉट करना था वो y वेरिएबल होता है, जिसके वर्सेस करना था वो x वेरिएबल था। कंपेयर करने के बाद स्लोप कितना आ गया, माइनस के नॉट मीन्स नेगेटिव, बट इंटरसेप्ट कैसा दिख रहा है हमको, इंटरसेप्ट इज पॉजिटिव। अब ये शॉर्टकट मैंने आपको बताए थे, स्लोप नेगेटिव मीन्स ऐसे लाइन होगी, आप वीडियो देखना तभी समझ में आएगा। स्लोप नेगेटिव मीन्स ऐसे लाइन होगी और इंटरसेप्ट पॉजिटिव मीन्स वो वाई एक्सिस को ऊपर कट करेगी। ये सब शॉर्टकट मैंने बताया हुआ था। तो फाइनली इन दोनों बातों को मर्ज कर देंगे आप। तो देखो सी टी और वर्सेस टी है, ठीक है, C T versus T graph है। तो कैसा ग्राफ आ जाएगा ये, बस ये वाला ग्राफ दिखा देंगे आप। और लॉजिक भी है, टाइम जीरो पर रिएक्टेंट मैक्सिमम होगा और जैसे जैसे रिएक्शन प्रोसीड करता है टाइम के साथ रिएक्टेंट कंसंट्रेशन डिक्रीज करेगा। और यही ग्राफ यदि आपसे प्रोडक्ट के लिए पूछता है तो बस ये इंक्रीजिंग आ जाएगा।
आप नोट कर लो, मैं इसी को चेंज करने वाला हूँ। C T versus T for product. तो जब आप इसको प्रोडक्ट के लिए लिखते हैं तो बस यहाँ पे प्लस साइन आएगा ना, ये प्लस के टी वाला लेंगे तो स्लोप पॉजिटिव हो जाएगा, और स्लोप पॉजिटिव है तो लाइन कैसे आएगी, लाइन फिर ऐसे आती है, ये ये वाली लाइन आएगी, ठीक है। और बस ऐसे ना डिक्रीज होके ये ऊपर की साइड चला जाएगा। अब ये प्लॉट कर रहे हो आप C T versus T for product, तो ग्राफ ऐसा आएगा, देखो स्लोप पॉजिटिव है और इंटरसेप्ट भी पॉजिटिव ऊपर कट किया हुआ है, और लॉजिक भी है, टाइम के साथ प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन इंक्रीज करता है। अच्छा, ये क्वेश्चन माइंड में आ सकता है कि इनिशियली टाइम जीरो पर प्रोडक्ट कहाँ से आ गया, तो ऐसा कई बार ना क्वेश्चन में दिया होता है कि इनिशियली एक रिएक्शन जिस कंटेनर में कैरी हो रही थी उसमें रिएक्शन का प्रोडक्ट पहले से प्रेजेंट था, तो यदि क्वेश्चन में दिया होगा तब एक ग्राफ यहाँ से स्टार्ट होगा, नहीं दिया होगा तो यहीं से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। एक ग्राफ इससे पूछता है टी हाफ वर्सेस ए, तो देख लो फॉर्मूला क्या है, टी हाफ इक्वल टू उसको लिख देंगे वन बाई टू के नॉट और इंटू ए प्लस जीरो मान लेंगे। अब किससे कंपेयर कर देंगे हम, y equal to M x plus C से, तो स्लोप कितना आ गया वन बाई टू के नॉट मीन्स पॉजिटिव, तो ऐसे लाइन आएगी, बट इंटरसेप्ट क्या है जीरो, और जीरो तो वाई एक्सिस कहाँ पर क्रॉस होगी, ओरिजिन पर क्रॉस होगी। ये सब शॉर्टकट मैंने ना उस वीडियो में डाले हुए हैं, आप उनको देखना, आपको तभी समझ में आएँगे ग्राफ ये। वो वीडियो अलग से है कि इंपॉर्टेंट ग्राफ इन मैथमेटिक्स। अब फाइनली इन दोनों को मर्ज कर देंगे आप, तो T half versus A graph और zero order reaction will be like this. और इससे एक ग्राफ और पूछा हुआ है जीरो ऑर्डर से, उसको भी पूरा कर लेते हैं। अ, इसमें एक ग्राफ ये आता है rate versus initial concentration of reactant, ठीक है। तो आप देखो रेट तो कांस्टेंट होता है, ये रेट ही लिखा हुआ ना, रेट is, is what constant, तो इसका ए से कोई रिलेशन ही नहीं है। यही डेफिनेशन थी, zero order reactions are those reactions the rate of which does not depend on the initial concentration of the reactant. वो टाइम रिएक्टेंट पे डिपेंड नहीं करेगा, जीरो ऑर्डर रिएक्शन तो ये कांस्टेंट स्पीड से चलती है, तो ये ग्राफ इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। जीरो ऑर्डर के सभी ग्राफ कंप्लीट। चलिए फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, तो फॉर्मूले समरी कर लेते हैं। फर्स्ट ऑर्डर का रिजल्ट था K one T equal to L N A upon A minus X, और ध्यान से देखना आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, L N A means initial quantity और A minus X means time T पर क्वांटिटी, तो ये रिजल्ट भी लिख सकते हैं आप। और दोनों साइड ई पावर ऑपरेट करेंगे, इसको थोड़ा सॉल्व करके देखेंगे आप, तो C T equal to C zero E power minus K T भी आ जाता है। दोनों साइड का ई पावर ऑपरेट कर देना, रिजल्ट बन जाएगा। टी हाफ का रिजल्ट था 0.693 by K one, that means T half first order reaction का कांस्टेंट होता है। अब ग्राफ देख लेते हैं, तो रिजल्ट ना सब आपको रटा होना चाहिए।
अब एक तो देखो सबसे पहले ये ग्राफ <clears throat> यदि आपसे पूछ लेता है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए पहला ग्राफ ये T half versus A plot बताओ, वाई एक्सिस पे टी हाफ और इस पर ए, तो कोई डिपेंडेंसी नहीं है। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का टी हाफ क्या होता है, कांस्टेंट, तो ये कंसंट्रेशन इंडिपेंडेंट ग्राफ दिखा देंगे, ठीक है। और जनरली ग्राफ का हम पॉजिटिव सेगमेंट ही दिखाते हैं। अभी आप सोचो कि वो इनफाइनाइट तक होगा, नहीं, रीजन इधर ग्राफ नहीं दिखाएँगे ना, कंसंट्रेशन नेगेटिव हो जाएगा, तो ध्यान रखेंगे फर्स्ट क्वाड्रेंट में ग्राफ दिखाते हैं हम। फर्स्ट ऑर्डर का सेकंड ग्राफ आपसे पूछता है सी टी वर्सेस टी, तो देख लो फॉर्मूला मेरा <clears throat> C T equal to C naught E power minus K T. और आप इसको यदि कंपेयर करेंगे, जिसको प्लॉट करना है वाई वेरिएबल और जिसके वर्सेस करना है वो एक्स वेरिएबल, तो किस तरह का ग्राफ आ गया, इसका जनरल फॉर्मूला इस तरह का रहा, एक्सपोनेंशियली डिक्रीजिंग ग्राफ। ये मैंने आपको कराया उस वीडियो में, देखना आप। तो C T versus T graph exponentially decreasing होगा। लॉजिक, एक टाइम जीरो पर रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन मैक्सिमम होगा जो टाइम के साथ एक्सपोनेंशियली डिक्रीज करेगा। आप वीडियो देखना तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है ना। सी टी वर्सेस टी किस तरह से करते हैं, पूरा सिस्टमेटिक बताया हुआ है कि ये ग्राफ कैसे आता। अब देखो यहाँ पे टाइम वेस्ट होगा, जब अलग से मैंने वीडियो बना दी है तो उसको आप देख लेंगे। ओके, बाकी कोई ग्राफ आता है तो उसको सिंप्लीफाई कर लेंगे। ये मेन मेन ग्राफ है जो मेन ग्राफ आते हैं। Okay, graph for second order reactions, या अगले पे से करते हैं graph for second order reactions. तो सेकंड ऑर्डर रिएक्शन का RATE LAW क्या था, K two T equal to one upon A minus X minus one by A. और जैसे भी फर्स्ट ऑर्डर में किया है, आप ए माइनस एक्स को सी टी भी लिख सकते हैं, टाइम टी पर कंसंट्रेशन, और ये सी नॉट, और यहाँ पर T half equal to one by A K two है। देखो सेकेंड ऑर्डर से एक ही ग्राफ पूछा हुआ है तो उसकी बात कर लेंगे। सेकेंड ऑर्डर से एक ग्राफ आता है one by C T versus T graph, तो पहले इनसे रिलेटेड फॉर्मूला ये रहा, तो आप इससे वन बाई सी टी की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे, K two T plus one by C naught. अब कंपेरिजन कर देंगे, ये y equal to M X plus C type का आ गया, ठीक है। जिसको प्लॉट करना वाई वेरिएबल, जिसके वर्सेस प्लॉट करना एक्स वेरिएबल, बाकी इससे कंपेयर कर देंगे तो स्लोप कितना आ गया इस बार, के टू मीन्स पॉजिटिव, तो ऐसा ग्राफ आएगा। शॉर्टकट बताया हुआ है वीडियो में देखना। Intercept one by C naught means ये भी positive, that means Y axis को ग्राफ कहां पर कट करेगा, ऊपर। नेगेटिव होता तो नीचे कट करता है, जीरो होता तो यहां पर कट करता है। बस इतना इंफॉर्मेशन मर्ज कर दो आप। ये इंफॉर्मेशन मर्ज किया तो C T, sorry one by C T versus T plot, और देखो इधर नहीं दिखाएंगे क्योंकि इधर टी नेगेटिव हो जाएगा, टाइम नेगेटिव नहीं हो सकता, तो इधर ग्राफ नहीं दिखाएंगे। One by C T versus T plot, ये one by C T versus T graph है। तो slope positive but intercept positive, तो ऐसा ग्राफ आएगा, ठीक है, सेकेंड ऑर्डर के लिए। ये ग्राफ पूछा हुआ एक भी बस बार बार। थर्ड ऑर्डर मेन तो रे, रेट लॉ से क्वेश्चन ग्राफ आता है बस। थर्ड ऑर्डर रिएक्शन, तो रेट लॉ लिख लेंगे। अभी ड्राइव किया था K three T equal to one upon two one upon A minus X whole square minus one by A square, ठीक है। तो यहां से आप इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, K three T equal to one by two one by C T square minus one by C naught square, correct. ऐसे भी इसको लिख सकते हैं। और सेकंड सॉरी थर्ड ऑर्डर में जो ग्राफ पूछता है ना, वो ये ग्राफ आया हुआ है, one by C T square versus T plot करके दिखाओ। थर्ड ऑर्डर से ये ग्राफ पूछता है बस। तो आप इसको मैनिपुलेट कर लेंगे, देखो इसको पहले से लिखेंगे आप, इतना ही कर लेते हैं, <clears throat> रेट लॉ को थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेते हैं, twice K three T equal to two का मल्टीप्लाई कर लेना, one by C T square minus one by C naught का स्क्वायर। तो यहाँ से रिजल्ट आ जाएगा one by C T square will be twice K three और टी और plus one by C naught square. Final step, जिसको प्लॉट करना होता है ये वाई वेरिएबल है, जिसके वर्सेस करना है ये एक्स वेरिएबल है, और फाइनली कंपेयर कर देते हैं एम एक्स प्लस सी से, तो ये स्लोप इतना और इंटरसेप्ट इतना। वैल्यू से मतलब नहीं है, बस साइन देखो, स्लोप पॉजिटिव तो ऐसे ग्राफ आएगा, शॉर्टकट वीडियो देखना आप। इंटरसेप्ट भी positive, that means Y axis कहां पर कट होगी, वाई एक्सिस ऊपर कट होगी। बस ये इंफॉर्मेशन को आप मर्ज कर देंगे तो थर्ड ऑर्डर रिएक्शन का ग्राफ ये हो जाएगा। One by C T square versus T graph will be like this, ठीक है, ये थर्ड ऑर्डर का है। और आप ध्यान से देखो, फिर फोर्थ ऑर्डर आ जाए, फिफ्थ ऑर्डर आ जाए, कोई भी ऑर्डर आ जाए, एक जनरल और कर लेते हैं एनथ ऑर्डर। आप ध्यान से देखो, जब थर्ड ऑर्डर है तो के थ्री टी, फोर्थ ऑर्डर में के फोर टी, यहाँ पर देखो थर्ड ऑर्डर में टू टू टू, तो फोर्थ ऑर्डर में थ्री थ्री थ्री, तो एक जनरल एनथ ऑर्डर का कर लेते हैं तो कंप्लीट हो जाएगा, फिर कोई से ऑर्डर की रिएक्शन आ जाए। लास्ट nth order reactions. तो जनरल rate law क्या हो जाएगा, K N T equal to one upon N minus one, one upon C T power N minus one minus one by C naught power भी एन माइनस वन। बस इतना ध्यान रखना है, ये फर्स्ट ऑर्डर के लिए वैलिड नहीं है, because first order का तो अलग ही रिजल्ट है। फर्स्ट ऑर्डर का रिजल्ट क्या था, उसमें तो लॉगरिथम आता है L N C naught by C T. तो बस मेरे अकॉर्डिंग आप ये दो फॉर्मूले याद रखो कि फर्स्ट ऑर्डर का rate law ये होता है, बाकी सभी ऑर्डर का ये होता है। आप इससे देखना जीरो ऑर्डर का भी वेरीफाई हो जाएगा, सेकंड ऑर्डर का, थर्ड ऑर्डर का, किसी भी ऑर्डर का। बस फर्स्ट ऑर्डर का ये रिजल्ट, बाकी सबका ये रिजल्ट है। इस यूनिट का जो kinetics of different order reactions है, इसका होल समरी इन दो फॉर्मूले में आ गया, ठीक है। अब इसका ग्राफ देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो ग्राफ आएगा एक्चुअली बस कंप्लीट है ये। ये ग्राफ बनता है one upon C T power N minus one versus T, ठीक है। तो इसको मैनिपुलेट कर लेंगे आप, पहले एन माइनस वन को उधर ले जाओ, N minus one K N T equal to one upon C T power N minus one और माइनस साइन है one by C naught power B N minus one, ठीक लिखा शायद। अब बस साइड एक्सचेंज कर दो, तो one upon C T power N minus one equal to N minus one K N T और plus one by C naught power N minus one. और लास्ट स्टेप ग्राफ प्लॉट करने का, जो वर्सेस से पहले है वो वाई वेरिएबल होता है, जो वर्सेस के बाद है वो एक्स वेरिएबल होता है। और standard equation y equal to M x plus C से कंपेयर कर डालेंगे, तो स्लोप कितना आ जाएगा, <clears throat> slope आ जाएगा कितना, <clears throat> एन माइनस वन के एन, ठीक है। अब ये ध्यान रखना, जब ऑर्डर जीरो होगा तो स्लोप नेगेटिव भी आ जाएगा, मैंने ये नहीं लिखा पॉजिटिव होगा, वो डिपेंड करता है ऑर्डर क्या है। तो इस स्लोप को आप ऐसे लिखेंगे, ये स्लोप के दो आंसर आएँगे, यदि ऑर्डर जीरो हो गया तो, तो ये zero minus one negative slope आएगा, बट यदि ऑर्डर एक से ज्यादा होगा तो फिर ये पॉजिटिव आंसर देगा। सोचो आपने यहाँ पर एक से बड़ा नंबर लिया है तो एक से बड़े में से जब एक घटाएँगे तो पॉजिटिव आएगा, और जब एक से छोटा लेंगे तो नेगेटिव आ जाएगा। तो जीरो ऑर्डर के लिए तो नेगेटिव स्लोप आएगा, ठीक है, और एक से बड़े ऑर्डर के लिए सेकंड ऑर्डर थर्ड ऑर्डर के लिए पॉजिटिव स्लोप देगा। हाँ, बट इंटरसेप्ट कैसा है, इंटरसेप्ट हमेशा पॉजिटिव ही आ रहा है। That means Y axis cut तो ऊपर ही होगी, स्लोप नेगेटिव है तो लाइन ऐसी वाली दिखेगी, और सॉरी नेगेटिव है तो ये वाली दिखेगी ऐसे, और स्लोप पॉजिटिव तो शॉर्टकट लाइन ऐसे दिखती है। तो दोनों ग्राफ दिखा देंगे आप।
तो one by C T power n minus one versus T graph. तो पहला केस स्लोप निगेटिव और इंटरसेप्ट पॉजिटिव, हम मेंशन कर देते हैं slope negative but intercept positive, slope negative है तो ऐसा ग्राफ आएगा। और ये तब है जब ऑर्डर एक से कम होगा, zero order, minus one order, minus two order, ये ऐसा ग्राफ आएगा। और लास्ट <clears throat> दूसरा graph one by C T power n minus one T, slope भी पॉजिटिव है सेकंड केस में और इंटरसेप्ट भी पॉजिटिव है। और स्लोप पॉजिटिव कब है? जब ऑर्डर ऑफ रिएक्शन एक से ज्यादा होता है, तो ग्राफ ऐसा आएगा फिर। तो बहुत सिंपल याद रखना, आप सीधा से याद रखो, यदि ऑर्डर एक से ज्यादा है तो ग्राफ ऊपर की तरफ आएगा, बढ़ेगा। ऑर्डर भी ज्यादा है तो ग्राफ भी ज्यादा होगा, और जब ऑर्डर कम हो गया है तो ग्राफ भी कम हो जाएगा। याद रहेगा ट्रिक से ऐसे। तो यदि मैं आपसे पूछता हूँ सेकंड ऑर्डर का कौन सा ग्राफ है, ये वाला, जीरो ऑर्डर का ये वाला, थर्ड ऑर्डर का ये वाला, माइनस वन ऑर्डर का ये वाला, ठीक है। तो ये काइनेटिक्स का पहला यूनिट कंप्लीट कर लिया है, kinetics of different order reactions. Thank you very much video देखने के लिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। Okay, thank you.